स्वागत है आपका अपने चैनल Education Wonders में। तो आज हम पढ़ेंगे CLASS 8th का विज्ञान का पहला चैप्टर, फसल उत्पादन एवं प्रबंध। फसल उत्पादन एवं प्रबंध। कृषि पद्धतियाँ। लगभग दस हजार ईसा पूर्व हिमयुग का अंत हुआ, यानी जब बर्फबारी था उसका अंत हुआ। बढ़ती हुई जनसंख्या को भोजन प्रदान करने के लिए हम विशिष्ट कृषि पद्धतियों को अपनाया होता है। फसल, जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो इसे कहते हैं फसल, जैसे अन्न, सब्जियां, फसल इत्यादि। यह ताप, आर्द्रता और वर्षा के एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न है। फसल के दो प्रकार होते हैं। फसल को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, खरीफ फसल और खरीफ फसल, दूसरा रबी फसल। खरीफ फसल वह फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में उगाया जाता है और रबी फसल वह जिन्हें शीत ऋतु में बोया जाता है। और खरीफ फसलों में जो खरीफ फसल कहलाती है जो वर्षा ऋतु में उगाई जाती है। भारत में वर्षा ऋतु जून से सितंबर तक होती है। धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली आदि। धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली आदि। रबी फसल भारत में शीत ऋतु अक्टूबर से मार्च तक होती है। गेहूं, चना, मटर, सरसों आदि। कृषि पद्धतियां। फसल उगाने के लिए किसान को अनेक क्रियाकलाप सामयिक अवधि में करने पड़ते हैं। जैसे कृषि पद्धतियों में अनेकों कई कई प्रकार के कार्य करने पड़ते हैं, जैसे मिट्टी तैयार करना, उसका बुआई करना, फिर खाद एवं उर्वरक देना, यानी अगर जो हम फसल उगाते हैं उसमें खाद एवं उर्वरक भी डालना, फिर तत्पश्चात सिंचाई करना, खरपतवार से सुरक्षा, यानी कि जो फसल स्वयं से उग जाती है, जो खरपतवार उग जाती है उसको हटाने का भी कार्य, फिर कटाई, फिर भंडारण यानी उसको इकट्ठा करना। जुताई, मिट्टी को उलटने पलटने की प्रक्रिया जुताई कहलाती है। नहीं, मिट्टी को ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर करना क्या कहलाती है? जुताई कहलाती है। हल, प्राचीन काल जुताई के लिए हल का प्रयोग किया जाता था। किसका प्रयोग किया जाता? हल का। कुदाली, जिसका उपयोग खरपतवार निकालने के लिए किया जाता है। कुदाली का प्रयोग खरपतवार निकालने के लिए किया जाता है। कल्टीवेटर, आजकल जुताई ट्रैक्टर द्वारा संचालित कल्टीवेटर से की जाती है। बुआई बुआई फ़सल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। यानी हम अगर किसी फ़सल को उगाना तो हमें क्या करनी पड़ेगी? बुआई करनी पड़ती है, जो सबसे महत्वपूर्ण चरण है। परंपरागत औज़ार, ये सिरे मिट्टी को भेद कर बीज को स्थापित कर देते हैं। यानी जो ऐसे बीज जो इनको मिट्टी को खोद कर उसके ऊपर अंदर बीज डालकर उसको ऊपर नीचे करना। सीड ड्रिल सीड ड्रिल क्या होता है? बीज को, बीज आजकल बुआई के लिए द्वारा संचालित सीड ड्रिल का उपयोग होता है। यानी पहले इंसान करते थे, अभी भी करते हैं कई जगह पर, लेकिन अब मशीनों और नई नई तकनीक आने की वजह से वो जो बीजों का, बीजों की बुआई मशीनों द्वारा की जाती है। खाद एवं उर्वरक मिलाना, मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने खाद एवं उर्वरक मिलाए जाते हैं। यानी मिट्टी की गुणवत्ता बनाए रखने के लिए खाद एवं उर्वरक मिलाया जाता है। कंपोस्टिंग, रसोई घर के अपशिष्ट सहित पौधों एवं जंतु अपशिष्टों को खाद में परिवर्तित करना कंपोस्टिंग कहलाता है। वर्मी कंपोस्टिंग, रसोई घर के कचरों को कृमि अथवा लाल केचुओं द्वारा कंपोस्ट में परिवर्तित करना वर्मी कंपोस्टिंग कहलाता है। सिंचाई, निश्चित अस्त्र अंतराल में खेत में जल देना, यानी बुआई करने के बाद फ़सल की उसमें पानी की मात्रा देना, यानी पानी डालना, तो क्या कहलाता है? सिंचाई कहलाता है। सिंचाई के जो स्रोत हैं, कुएँ, तालाब, नदियाँ, बाँध आदि। आधुनिक विधियाँ, छिड़काव, ड्रिप तंत्र आदि। खरपतवार से सुरक्षा, खेत में कई अन्य अवांछित पौधों को खरपतवार कहते हैं, यानी जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती उसे हम खरपतवार कहते हैं। निराई, खरपतवार को हटाने को निराई कहते हैं। रसायन, खरपतवार पर नियंत्रण के लिए उपयोग किया जाता है। फ़सल पक जाने के बाद उसे काटना कटाई कहलाता है। हार्वेस्टर, फ़सल की हाथ या मशीन से कटाई की जाती है, यानी फ़सल की हाथ या मशीन से कटाई करने को हार्वेस्टर कहा जाता है। थ्रेसिंग, थ्रेसिंग वो होती है जब हम फ़सल काट लेते हैं उसके बाद बीजों को अलग करना, जब बीज को भूसे से अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। जैसे हम गेहूँ, गेहूँ को हम जो थ्रेसिंग में डालते हैं उसमें, तो उसमें से गेहूँ अलग और जो उसके भूसे को अलग करता है उसे क्या जाता है? थ्रेसिंग कहा जाता है। भंडारण, उत्पाद का भंडारण एक महत्वपूर्ण कार्य है, यानी जो भी हम अनाज या फ़सल उगाते हैं उसके बाद उसका भंडारण करना, यानी उसको एक जगह एकत्रित करना, एक जगह इकट्ठा करना भंडारण कहलाता है। बीजों को पीड़कों एवं सूक्ष्म जीवों से संरक्षित करने के लिए उचित भंडारण आवश्यक है। Thanks for watching my video. Like, comment and share and subscribe my channel.